आज की क्लास में हम लोग क्या देखेंगे? Calibration Of Energy Meter. ठीक है, आप एनर्जी मीटर को कैसे कैलिब्रेट कर सकते हैं, अगर कुछ उसमें एरर आ रहा है तो उसे हम कैसे हटा सकते हैं, कैलिब्रेट कैसे कर सकते हैं, वो हम देखेंगे आज। ठीक है, तो Calibration Of Energy Meter क्या होता है? Calibration of energy meter means to find the error in measurement of energy meter. ठीक है, एनर्जी मीटर के मेजरमेंट में जो भी एरर आ रहा है उसको फाइंड आउट करना, ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं? Calibration Of Energy Meter कहते हैं। ठीक है, तो ये क्या सर्किट डायग्राम है कैलिब्रेशन का। तो इसके लिए हम क्या किया, एनर्जी मीटर को हमने क्या किया, लोड से कनेक्ट किया, और लोड मतलब यहाँ पे करंट को मेजर करने के लिए हमने क्या किया, एक एमीटर कनेक्ट कर दिया, और वोल्टेज को मेजर करने के लिए हमने क्या किया, एक वोल्ट मीटर कनेक्ट कर दिया। ठीक है, तो जैसे कि हम जानते हैं जो आपका एनर्जी मीटर होता है, it's it has its own characteristics constant होता है। ठीक है, इसके बाद इसका ना खुद का एक कांस्टेंट होता है जिसके एनर्जी कांस्टेंट कहते हैं। ठीक है, तो क्या होता है कि आपके हर एक एनर्जी मीटर का जो भी कांस्टेंट होता है वो मैन्युफैक्चरर से क्या होता है, जो आपका मैन्युफैक्चरर होता है वो आपको मतलब एक कांस्टेंट उसमें प्रोवाइड डिसाइड करके देते हैं कि आपके आपका ये एनर्जी मीटर है, उसका ये एनर्जी आपका कांस्टेंट है। ठीक है, कि आपका ये इस एनर्जी मीटर का ये आपका मीटर कांस्टेंट है। तो यहाँ तक समझ गए। तो इसमें क्या होता है कि energy meter has its own characteristics constant specified by the manufacturer. ठीक है, which relates the energy measured in a in a joule and the number of revolution of disc. ठीक है, और उस कांस्टेंट को हम क्या कहते हैं, मीटर कांस्टेंट कहते हैं। समझ गए। और जो भी कांस्टेंट होगा आपके हर एक एनर्जी मीटर के लिए वो किसके लिए, मतलब कौन स्पेसिफाइड करके देगा, आपका जो भी मैन्युफैक्चरर होगा वो स्पेसिफाइड करके देगा आपको। ठीक है, ठीक है, तो आपका जो मीटर कांस्टेंट होगा, मीटर कांस्टेंट जो होता है, ठीक है, ये क्या करता है, ये आपका क्या करता है, एक रिलेशन प्रोवाइड प्रोवाइड करता है। It's relate the energy measured in a joule and the number of revolution. ये क्या करता है, रिलेशन देता है आपके कि आपने कितना कितना एनर्जी मेजर किया है और नंबर ऑफ रेवोल्यूशन, आपके डिस्क का रेवोल्यूशन कितना है, इन दोनों के बीच में क्या करता है, एक रिलेशन एस्टैब्लिश करता है। इस मतलब एनर्जी कांस्टेंट से इन दोनों के बीच में हम रिलेशन फाइंड आउट कर सकते हैं। तो आपका जो मीटर कांस्टेंट होता है वो क्या होता है, revolution per kilo watt hour. ठीक है, ये क्या होता है, revolution per kilo watt hour, right. आपका जो भी एनर्जी, जो भी आपका मीटर कांस्टेंट होता है वो किससे, इस, कौन आपको देता है, आपका जो मैन्युफैक्चरर होता है वो पहले से डिसाइड करके देता है कि आपके जो भी, जो भी आपका एनर्जी मीटर है उसका मीटर कांस्टेंट ये है कि मतलब इतना आपके एनर्जी इतना अगर आपका इतना एनर्जी कंज्यूम होगा that's mean कि आपका जो भी होगा इतना रेवोल्यू-, इतने रेवोल्यूशन में इतना एक यूनिट एनर्जी आपका, इतना यूनिट एनर्जी आपका कंज्यूम होगा। ठीक है, तो ये जो आपका जो मीटर कांस्टेंट है वो कौन डिसाइड करके देता है, आपका जो मैन्युफैक्चरर है वो डिसाइड करके देता है।
ठीक है, तो ये आपका मीटर कांस्टेंट आ गया, राइट। <coughs> अब मान लो कि मैंने जैसे फॉर एग्जाम्पल कि मैंने बोला कि एक्स नंबर ऑफ रेवोल्यूशन, ठीक है, जब एक्स नंबर ऑफ रेवोल्यूशन जब कंप्लीट हो रहा है, जब मान लो आपका जो X number of revolution complete हो रहा है, तो उस वक्त जो आपका एनर्जी है वो कितना कंज्यूम हो रहा है, वाई जूल कंज्यूम, कंज्यूम हो रहा है, ठीक है। मैंने मान लिया वाई जूल कंज्यूम हो रहा है कि मतलब अब आपका जब एक्स, एक्स रेवोल्यूशन कंप्लीट हो रहा है तो कितना एनर्जी आपको कंज्यूम हो रहा है, वाई जूल कंज्यूम हो रहा है, ठीक है। लेकिन जो नंबर ऑफ रेवोल्यूशन होता है वो प्रैक्टिकली क्या होता है, बहुत लार्ज होता है, ठीक है। तो we, uh, we are not able to measure this, uh, value of X in laboratory, ठीक है। हम लोग क्या करते हैं, लैबोरेटरी में इस एक्स की वैल्यू को मेजर नहीं कर पाते, ठीक है। तो इसलिए हम क्या करते हैं कि इस कांस्टेंट को, मीटर कांस्टेंट को यूज करके हम वैल्यूज निकालते हैं, ठीक है। तो मीटर कांस्टेंट का यूज करके हम क्या करते हैं कि मान लो कि फॉर अ सर्टेन, अ, मतलब लेस नंबर ऑफ रेवोल्यूशन के लिए हम क्या करते हैं, आपके वैल्यू को निकालते हैं। मान लो कि हमने रेवोल्यूशन जो आपका एक्स है, ये हम मैंने रेवोल्यूशन कितना ले लिया, फाइव ले लिया, नंबर ऑफ रेवोल्यूशन कितना है आपका, फाइव है। तो इसके बेसिस पे हम क्या करते हैं आपका, इसके बेसिस पे हम क्या करते हैं आपके, अ, कैलिब्रेट करते हैं आपके एनर्जी मीटर को, ठीक है। तो मान लो कि, ऐसे मान लो कि जो इसका जो भी आपका जो रीडिंग आएगा, जो हम कैलकुलेट करेंगे फाइव रेवोल्यूशन के लिए, वो क्या हो जाएगा आपका, ई आर हो जाएगा, ठीक है, समझ गए। मतलब तो जो भी इसका एनर्जी होगा वो कैसे कैलकुलेट करेंगे, ई आर से कैलकुलेट करेंगे। तो ये क्या हो जाएगा, हम फाइव रेवोल्यूशन के लिए सिर्फ कैलकुलेट करें तो क्या हो जाएगा, फाइव वाई अपॉन एक्स। ये कैसे हुआ, मान लो मैंने आपको क्या कहा था कि एक्स रेवोल्यूशन में यूनिटरी मेथड लगाएँगे, एक्स रेवोल्यूशन में हमने कितना एनर्जी कंज्यूम किया, वाई एनर्जी कंज्यूम कर रहे हैं, तो नंबर ऑफ रेवोल्यूशन हमने कितना माना है, फाइव ही माना है, ठीक है। तो फाइव यूनिट, फाइव रेवोल्यूशन में हम कितना एनर्जी कंज्यूम करेंगे, आपका क्या हो जाएगा, फाइव वाई अपॉन एक्स। तो यहाँ से ई आर का कैलकुलेट कर लेंगे, फाइव वाई अपॉन एक्स, समझ गए, ये आ गया आपका, ठीक है। तो यहाँ से ई आर कैलकुलेट हो जाएगा। उसके बाद क्या करेंगे हम, एक सेकेंड दिख नहीं रहा होगा, हाँ यहाँ से देखो मैंने क्या किया, यूनिटरी मेथड लगाया कि एक्स, जब आपका एक्स रेवोल्यूशन हो रहा था तो आपका वाई यूनिट कंज्यूम हो रहा था। मैंने क्या बोला कि एक्स की वैल्यू को कैलकुलेट करना, तो हमने क्या करेंगे, सिर्फ फाइव रेवोल्यूशन के अंदर हमने क्या किया है, सिर्फ ये वैल्यू को लिया है। तो क्या करेंगे, क्या हो जाएगा, five Y upon X, unitary method लगा दिया तो ई आर क्या हो जाएगा, फाइव वाई अपॉन एक्स, ठीक है। यहाँ तक आप कैलकुलेट कर लोगे। उसके बाद आपको क्या करना होगा, you have to make a table, ठीक है। आपको एक टेबल बनाना होगा।
राइट। वो टेबल कैसे बनाओगे वो मैं बताऊँगी आपको। तो इसमें क्या होता है कि जो आपका वेरियस वेरियस लोड के लिए हम क्या कर लेंगे, कितना आ, मतलब कि कितना टाइम लग रहा है आपके फाइव रेवोल्यूशन, मतलब आपके डिस्क, जो आपका डिस्क लगा हुआ है उसे फाइव रेवोल्यूशन लेने में, फाइव पाँच बार घूमने में, एक कंप्लीट रेवोल्यूशन कंप्लीट करने में उसे कितना टाइम लग रहा है, हम क्या करेंगे स्टॉप वॉच से नोट कर लेंगे, ठीक है। और जो वोल्टेज और करंट की रीडिंग होगी वो हम क्या करेंगे एमीटर और वोल्ट मीटर से नोट कर लेंगे। उसके बाद उसके बेसिस पे हम क्या करेंगे एरर को कैलकुलेट करके आपके एनर्जी मीटर को कैलिब्रेट करेंगे, ठीक है। तो क्या करोगे आप, सबसे पहले यहाँ पे सीरियल नंबर लिखोगे वन टू थ्री, यहाँ पे आपका वोल्टेज, यहाँ पे आपका करंट, यहाँ पे हो जाएगा टाइम फॉर रेवोल्यूशन, ठीक है। रेवोल्यूशन कंप्लीट करने में कितना टाइम लग रहा है और ट्रू एनर्जी कितना कंज्यूम हुआ, ठीक है। ट्रू एनर्जी क्या हो जाएगा आपका, ईटी क्या हो जाएगा आपका, V I into T joule, ठीक है। आपका ई आर तो यहाँ से निकल जाएगा, एनर्जी मीटर का जो भी होगा वो यहाँ से निकल जाएगा, और जो ट्रू रीडिंग आनी चाहिए वो हम क्या निकालेंगे, इस टेबल से निकाल लेंगे। वोल्टेज कहाँ से कैलकुलेट करेंगे, इस वोल्ट मीटर से, करंट कहाँ से, यहाँ से, और नंबर ऑफ रेवोल्यूशन कितना लग रहा है वो हम क्या टाइम, मतलब पाँच हमने क्या किया, पाँच रेवोल्यूशन लिया है, तो उस रेवोल्यूशन को कंप्लीट करने में कितना टाइम लग रहा है हम कहाँ से कैलकुलेट कर लेंगे, स्टॉप वॉच से कैलकुलेट कर लेंगे। तो आपका जो एनर्जी हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, V, V I into T, ठीक है। ये आ जाएगा ट्रू, ट्रू एनर्जी आ जाएगा, ठीक है, और आपका एनर्जी मीटर का एनर्जी आ जाएगा। उसके बेसिस पे हम क्या करेंगे, एरर को फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। तो हमने ई आर को कैलकुलेट कर लिया, ठीक है, फाइव रेवोल्यूशन के लिए, और ठीक है, और ई टी, अब जो आपका ई टी होगा वो मैनुअली हमने कैलकुलेट कर लिया, और इसके बेसिस पे हम क्या करेंगे, hence the error for the each load condition can be obtained. मैं डिफरेंट डिफरेंट लोड के लिए हमने आपने यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट लोड कनेक्ट करके आपने एरर को फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो यहाँ से हो गया। तो अब क्या करोगे आप, तो यहाँ से परसेंटेज ऑफ एरर कितना आ जाएगा आपको, परसेंटेज ऑफ एरर कितना आ जाएगा, E R minus E T upon E T into hundred. तो इससे आप क्या करोगे, परसेंटेज ऑफ एरर निकाल लोगे, ठीक है। तो ठीक है, तो हम क्या करेंगे, एक क्या कर लेंगे आपका, आ, एक हम वो बनाएँगे, ग्राफ बनाएँगे। तो क्या हो जाएगा, एरर वर्सेस करंट का ग्राफ बनाएँगे, ठीक है। तो डिफरेंट डिफरेंट लोड के लिए आपका क्या होगा, डिफरेंट डिफरेंट एरर होगा, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट करंट के लिए, मतलब जितना जितना आपने करंट लोड, मतलब जितना जितना आपका करंट है उसके लिए क्या होगा, डिफरेंट डिफरेंट एरर होगा, ठीक है। तो इस क्या, इस कर्व से हम क्या फाइंड आउट कर लेंगे, तो इस कर्व से आपको क्या पता चल जाएगा कितने लोड करंट के लिए आपका एनर्जी मीटर कितना एरर दे रहा है, ठीक है। तो इस कर्व को हम क्या कहते हैं, calibration curve of energy meter. इस कर्व को क्या कहते हैं, calibration curve of energy meter. Once when, uh, when the calibration curve is obtained, इससे क्या कर लेंगे, by by observation of this curve, इसमें क्या हो सकता है कि हम डिफरेंट डिफरेंट रेंज के लिए हम क्या कर सकते हैं, एरर को फाइंड आउट कर सकते हैं कि एरर, हाँ, कि अगर हमारे करंट की वैल्यू इतनी है तो हमारा एरर इतना होगा, तो क्या वो एरर सीवियर है या नहीं है। तो हम इस आपके कर्व से क्या कर सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं कि आपका जो भी एरर आ रहा है जितने भी लोड करंट के लिए वो सीवियर है या नहीं। अगर सीवियर है तो फिर मतलब अगर सीवियर नहीं है तो ठीक है, तो उससे क्या पता चल जाएगा कि हाँ इतना आपका लोड करंट आपने लगाया तो इतना आपका एरर उसमें मिलेगा, ठीक है। ठीक है, तो इस तरह से क्या करते हैं हम एनर्जी मीटर का calibration करते हैं, मतलब डिफरेंट डिफरेंट लोड करंट के लिए हमें पता चल जाता है कि हाँ हमारा परसेंटेज ऑफ एरर कितना आने वाला है आपके एनर्जी मीटर में, ठीक है। तो ये आपका था Calibration Of Energy Meter.